तो इंस्टेंट भटूरे के लिए हमने 2 कप मैदा लिया है, 1/4 कप हम कर्ड लेंगे, 1/4 कप हमने बेकिंग सोडा लिया है, salt to taste, 2 tablespoon सूजी लेंगे हम और 2 टेबलस्पून हमने घी लिया है। तो इंग्रेडिएंट आप ध्यान रखें, यही सब आपको लेना है मेजरमेंट। अगर आप कम ज़्यादा करेंगे तो आपके भटूरे सॉफ्ट और फुले फुले नहीं बनेंगे। तो अब हम इन सबको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। यहाँ मैंने सूजी ऐड कर दी है मैदे में, सॉल्ट ऐड कर दिया है, घी ऐड कर देंगे जो हमने 2 चम्मच लिया है, और इसमें दही ऐड करा है 1/4 कप हमने, 1/4 टीस्पून हमने सोडा ऐड करा है, बेकिंग सोडा। पानी हमें जितना लगेगा हम उतना यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको पानी थोड़ा थोड़ा पानी लेकर एक सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। सॉफ्ट सा डो बनाना है आपको और काफ़ी अच्छे से इसको गूँथना है। तो ये देखिए मैं काफ़ी अच्छे से गूँथ रही हूँ, इसको अच्छे से गूँथ लिया। अब इसको घी से हम थोड़ा सा मुलायम सा डो कर लेंगे ताकि ये काफ़ी सॉफ्ट और मुलायम हो जाए। अच्छे से इसको घी लगाने के बाद आप अच्छे से मथिए इसको, और ध्यान रखें आपको ये डो बनाने के लिए घी का ही यूज़ करना है। जहाँ मैंने 2 चम्मच घी लिया वो घी ही लें आप, उससे काफ़ी अच्छे आपके भटूरे बनेंगे। तो यहाँ मैं सबसे पहले इनको डिवाइड कर लेती हूँ पोर्शंस में। तो ये तकरीबन 6 से 7 बनेंगे। तो यहाँ इस तरह से हम इसको कर लिया है अच्छे से कट। यहाँ 6 भटूरे बने हैं और एक छोटा सा बनाया है मैंने। तो सबसे पहले हम बेलन को, चकले को घी लगा के अच्छे से ग्रीस कर देंगे, फिर हम भटूरा लेके इसको बेलेंगे। ध्यान रखें जब आप भटूरे बना रहे हैं तो आप कोई भी शेप बना सकते हैं, बट आप भटूरे को उठा के उलट पुलट ना करें। चकले पे बनाएं तो आप चकला घुमा घुमा के बना लें। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। आप छोटे बड़े पूरी के साइज़ के कैसे भी भटूरे बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। तेल हमने अच्छा से गर्म कर लिया था, उसके बाद हमने फ्लेम स्लो कर दी है। स्लो फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करना है इसको। हल्की सी फ्लेम आप मीडियम कर सकते हैं। ये देखिए एक साइड से हो गया है और काफ़ी अच्छे से हमारे भटूरे फूल चुके हैं। हम सर्व कर लेते हैं। इसी तरह हम बाकी भी भटूरे बना लेंगे।
तो I hope आपको हमारी ये इंस्टेंट भटूरे की रेसिपी पसंद आई होगी, तो आप ट्राई ज़रूर करें। मिलते हैं ऐसी और वीडियोस के साथ। और रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करके बताएं कि कैसी लगी आपको हमारी ये इंस्टेंट भटूरे की रेसिपी। और अगर और भी कुछ रेसिपीज़ आप चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसी और रेसिपीज़ के साथ, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।